बारह वर्षिय श्रिया परेश जो यूनाइटेड किंगडम से आई हैं। श्रिया सेरेब्रल पालसी से प्रभावित थी, जिससे उन्हें चलने फिरने में गंभीर कठिनाईयों का सामना करना पड़ता था। वे जुके हुए घुटनों एवा अभिभावपों के साहारे के साथ ही चल पाती थी। लेकिन उनकी हिम्मत और माता, पिता का संकल्प उन्हें प्रयागराज के त्रिशला फाउंडेशन तक ले आया। यहां डॉक्तर जितेंद्र कुमार जैन की देख रेख में उनका इलाज शुरू हुआ। डॉक्तर जैन और श्रिया की कड़ी महनत और धैर्य ने चमतकार कर दिखाया। आज श्रिया सीधे घुटनों के साथ चड़ी के सहारे लगभग सामान्य रूप से चलने लगी है। जैने की तो मेरा नम योगीन है। देटी का नम स्रिया है। इसका उम्मने थे रहा साथ है। हम लोगों यूक्य से आया है। हम लंडन में इसका रिल्यंस कियाता से मेड़के बात एक पर मितायीती। वापे यूक्य में दो तीन वार बताया है। यूके में खूज भी ने कर पाता था, खूज भी अच्छा सवर लें थे थे, जूटे ने थे, खूज भी ने गोते थे, वापे ऐसे हम देखा है, तो पूज भी ने फरत बहुत हुआ, अम रोको ने यूटूब में देखा था कि यूटूब में देखा कि ऐसा बचो ठीक हो सेरेब्रल पाल्सी पर ज्यादा जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। के ले फूचे ने खूचे किया हैं, कभी बेठ्षे सब पाई हैं तो अम देली बार देखके वह बहुत खूश हुआ था। सारा ओब कर सत्यान खूचे सर पातिये, खूचे जूटा पेलेतिये, सब खूचे कर पातिये। मैंने पहले बार देखा तो मैं ज्यादा खुश हुई बातने ओ अंदर से खुश हुई कि मैं ओकर पाए बातने में वीडियो सोटा बना कि मैं युके भेजा मेरा पापा ममी और इसकी ममी को तो बहुत खुश हुआ कि इतना तो हुआ इसका फरक कि मैंने पहले बार बुला तो सोचते हैं कि वो डोक्टर नहीं है इसा बुल रही है कि वो डोक्टर नहीं सोचते हैं कि वो डोक्टर इतना है कि सब का दिल जीत देता है कि क्या डोक्टर के पास इतनी कड़ा है कि क्या बंचों के बीमारी है क्या हो है क्या है पकड़ के पता स इसको बहुत आगे लिजाएगी कि एसा दोक्तर सब देश में एसा मिले एसा बहुत को प्राद्न करते हैं